और ब्रेक के बाद बात चुनावी हलचल की। आम चुनावों की घोषणा के साथ ही सियासी गलियारों में भी हलचल तेज हो गई है। विभिन्न चुनावी मुद्दों पर प्रचार तेजी से आगे बढ़ रहा है। ऐसे में आज भाजपा ने भ्रष्टाचार के मोर्चे पर कांग्रेस को घेरते हुए फैमिली पैकेज भ्रष्टाचार करने के जोरदार आरोप लगाए। तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आज चेन्नई के स्टेला मैरिस कॉलेज में छात्राओं से मुलाकात की और महिला आरक्षण का भी वादा किया। भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग से मुलाकात कर पश्चिम बंगाल में स्वतंत्र चुनाव कराने के लिए प्रदेश को संवेदनशील राज्य घोषित करने की मांग की। तो वहीं भाजपा ने पूर्वोत्तर में गठबंधन की प्रक्रिया पूरी कर ली है, लेकिन बिहार में महागठबंधन में सीटों के बंटवारे पर पेच फंसा हुआ है।
चुनावी सरगर्मियाँ तेज होने के साथ ही सियासी मैदान में आरोप प्रत्यारोप के दौर भी तेज हो गए हैं। बुधवार को बीजेपी की ओर से गांधी परिवार पर भ्रष्टाचार के जोरदार आरोप लगाए गए। कांग्रेस पर फैमिली पैकेज भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाते हुए बीजेपी ने दावा किया कि 70 सालों में संस्थागत भ्रष्टाचार कांग्रेस की देन रहा है और पिछले 24 घंटों में समाचार माध्यमों से सामने आए तथ्य दर्शाते हैं कि कैसे गांधी वाड्रा परिवार ने पारिवारिक भ्रष्टाचार को परिभाषित किया है।
गांधी वाड्रा परिवार ने पारिवारिक भ्रष्टाचार को परिभाषित किया है। एच एल पावा नाम के एक सज्जन, जिनके यहाँ ईडी की रेड हुई, उनकी रेड में राहुल गांधी के साथ लेन देन के कुछ दस्तावेज पाए गए।
बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने दावा किया कि एच एल पाहवा के यहाँ हुई रेड में चौंकाने वाली बात यह है कि उनके पास ज़मीन की खरीद फरोख्त के लिए पैसे नहीं थे। राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा के लिए ज़मीन खरीदने के लिए सी सी थम्पी ने 50 करोड़ से ज़्यादा रुपए दिए थे। उन्होंने दावा किया कि इन सौदों की जाँच में पता लगता है कि रॉबर्ट वाड्रा के साथ ही राहुल गांधी भी पारिवारिक भ्रष्टाचार में शामिल हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि ज़मीन की खरीदारी से संबंधित इन दस्तावेजों में ये बात सामने आई है कि एच एल पाहवा के साथ राहुल गांधी के आर्थिक संबंध हैं, हालाँकि कांग्रेस ने आरोपों से इनकार किया है।
आपकी पाँच साल से सरकार है, आपने अब तक पाँच साल से तफ्तीश क्यों नहीं की? आप 2019 के इंतजार कर रहे थे इल्जाम लगाने की।
उधर बीजेपी के एक प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग से मुलाकात कर पश्चिम बंगाल में स्वतंत्र चुनाव कराने के लिए प्रदेश को संवेदनशील राज्य घोषित करने की मांग की। पार्टी ने कहा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान राज्य में केंद्रीय पर्यवेक्षक और हर बूथ पर अर्धसैनिक बलों की तैनाती होनी चाहिए।
सारे बूथ पर सेंट्रल फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट किया जाए, क्योंकि वहाँ हर थाने में एक सिविक पुलिस भी नियुक्त है। वो पुलिस के लोग एक प्रकार से तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता के रूप में काम करते हैं।
कांग्रेस पार्टी में भी सियासी गतिविधियाँ तेज हो गई हैं। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी बुधवार को चेन्नई के स्टेला मैरिस कॉलेज में छात्राओं से मिले और कहा कि कांग्रेस देश के मिजाज को बदल देगी और लोगों को खुश एवं सशक्त महसूस कराएगी। उन्होंने महिला आरक्षण का भी वादा किया है।
One of the things that we've decided in 2019, we're going to pass the Women's Reservation Bill in Lok Sabha, Vidhan Sabhas.
And we're also going to reserve 33% of all government jobs at the national level for women.
इन सब के बीच गठबंधनों की मजबूती पर भी काम तेज़ी से हो रहा है। बीजेपी ने पूर्वोत्तर में गठबंधन की प्रक्रिया पूरी कर ली है। पार्टी ने आठ राज्यों की 25 लोकसभा सीटों में से कम से कम 22 सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है।
The BJP, together with the Assam Gana Parishad and Bodo People's Front, will contest the next parliament elections, which are due one month from now. We will together ensure that Congress party is defeated in all the 14 seats of the state and we together win all the seats.
NDA के गठबंधन में Asom Gana Parishad, Bodoland People's Front, Indigenous People's Front of Tripura, National People's Party, Nationalist Democratic Progressive Party और सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा शामिल है। वहीं बिहार में महागठबंधन में सीटों के बंटवारे पर पेंच फंसा हुआ है। इस मसले पर दिल्ली में सभी दलों की बैठक में अंतिम रूप दिया जाना है। कर्नाटक में भी कांग्रेस और जेडीएस के बीच सीटों के बंटवारे का मामला हल नहीं हो सका है। महाराष्ट्र में भी सीटों के बंटवारे को भी अंतिम रूप नहीं दिया जा सका है। कुल मिलाकर एनडीए जहाँ गठबंधन का काम पूरा कर चुका है, वहीं विपक्ष को इस काम में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। दिल्ली से शैलेंद्र, अजय विक्रम।